Welcome, good morning all DMLT students. तो microbiology के अंदर आज का लेक्चर आपका किसके ऊपर है? आज का लेक्चर है आपका microbiology के ऊपर अंदर today's lecture on passive immunity, यानी किसके ऊपर है? पैसिव इम्यूनिटी पे, यानी बाहर से जो अपन इंजेक्शन या फिर एंटीबायोटिक लेते हैं उनके ऊपर है। पिछले लेक्चर में आपने क्या पढ़ा था? इम्यूनिटी और इम्यूनिटी का first type active immunity. Next देखिए पैसिव इम्यूनिटी क्या है। तो the short term immunity which results from the introduction of antibodies from another person और एनिमल्स, यानी जो शॉर्ट टर्म इम्यूनिटी यानी जो क्या है ज़्यादा लंबे समय तक, ज़्यादा लंबे समय के लिए ना हो, which results from the introduction of antibodies, यानी जिनको इंट्रोड्यूस किया गया हो बाहर से, यानी जो आपने कहाँ से लिए, बाहर से लिए, फ्रॉम अनदर पर्सन यानी किसी दूसरे पर्सन से लिए, या फिर क्या है किसी अन्य एनिमल से लिए, यानी ऐसी एंटीबॉडीज जिसको ह्यूमन बॉडी के बाहर प्रिपेयर किया गया हो, उस एंटीबॉडीज़ को इंट्रोड्यूस करवाना ही क्या कहलाता है, पैसिव इम्यूनिटी कहलाता है। या फिर इंट्रोड्यूस करवाना क्या कहलाता है, यानी ह्यूमन बॉडी के अंदर इंजेक्ट करना क्या कहलाता है, पैसिव इम्यूनाइजेशन कहलाता है। Next, passive immunity is sub divided into two types, यानी पैसिव इम्यूनिटी को क्या है दो टाइप्स के अंदर डिवाइड किया गया है। नेक्स्ट, नेचुरल इम्यूनिटी, सबसे पहले पैसिव के अंदर सबसे पहले कौन सी है, नेचुरल। तो through trans placental maternal IgG antibody. तो आपने पढ़ा होगा कि प्रेगनेंसी के टाइम पे फीटस के अंदर कोई इन्फेक्शन हो तो एंटीबॉडी कहाँ से मिलती है, उसकी मदर से मिलती है, यानी प्लेसेंटा को पार करके कौन सी एंटीबॉडी आती है, आईजीजी। वो होती तो नेचुरल है क्योंकि वो उसकी मदर में फॉर्म हुई है, लेकिन वो क्या है फीटस के लिए तो क्या है वैसे तो नेचुरल है, लेकिन फीटस के लिए क्या है पैसिव है, क्योंकि उसकी खुद की बॉडी ने नहीं बनाई, इसलिए क्या है वो बाहर से मिली है उसको, तो इसलिए उसको क्या बोलते हैं, नेचुरल पैसिव इम्यूनिटी बोलते हैं। यानी प्लासे प्लेसेंटा के द्वारा फीटस के अंदर मैटरनल को पार करते हुए जो एंटीबॉडीज आती है आईजीजी, उनको क्या बोलते हैं, नेचुरल पैसिव। नेक्स्ट है आर्टिफिशियल, तो थ्रो एंटी सीरम इंजेक्शन, यानी जो अपने को बाहर से रेडीमेड एंटीबॉडीज़ के इंजेक्शन मिलते हैं यानी एंटीबायोटिक्स के, वो एंटीबॉडीज़ क्या होती हैं आर्टिफिशियल, यानी जिनको अदर किसी एनिमल के या फिर अदर किसी पर्सन के क्या है बॉडी के अंदर प्रिपेयर किया गया हो। Next, passive immunity is induced individually by perform antibody against infective agent और टॉक्सिन, यानी पैसिव इम्यूनिटी क्या है कि उसको इंड्यूस किया जाता है इंडिविजुअल में, पर्सन में, बाय परफॉर्म प्रीफॉर्म, यानी पहले बना के एंटीबॉडी को पहले बना के फिर क्या है ह्यूमन बॉडी के अंदर इंट्रोड्यूस किया जाता है अगेंस्ट इन्फेक्टिव एजेंट या टॉक्सिन, यानी किसी स्पेसिफिक एजेंट के लिए, स्पेसिफिक एंटीजन के लिए या फिर टॉक्सिन के लिए।
पैसिव इम्यूनिटी क्या है? यानी ऐसी इम्यूनिटी जिसको बाहर से प्रिपेयर करके, तैयार करके फिर क्या है उसको ह्यूमन बॉडी के अंदर इंट्रोड्यूस किया जाता है। जैसे नेचुरल का अगर एग्जांपल देखें तो ट्रांसप्लेसेंटल एंटीबॉडी होगी आईजीजी प्रेगनेंसी के टाइम पे। या आर्टिफिशियल का एग्जांपल देखें तो जैसे कि थ्रो एंटीसीरम हो गया, कोई भी किसी भी एंटीबायोटिक्स का टाइप हो गया। तो ये क्या है? पैसिव इम्यूनिटी के टाइप्स हैं। Next, the immune system are not active role in passive immunity, यानी इम्यून सिस्टम का कोई एक्टिव या सक्रिय रोल नहीं होता पैसिव इम्यूनिटी के अंदर, क्योंकि इम्यून सिस्टम का रोल तो तब होगा जब वो ह्यूमन बॉडी के अंदर फॉर्म होगी, ह्यूमन बॉडी के अंदर बनेगी, जबकि पैसिव इम्यूनिटी क्या है, ह्यूमन बॉडी के बाहर बनती है। नेक्स्ट देखिए यूज ऑफ पैसिव इम्यूनाइजेशन, यानी पैसिव इम्यूनिटी को अपन किस चीज़ के लिए काम में लेते हैं, तो to provide immediate short term protection in a non immune host faced with a threat of a serious infection, यानी to provide immediate short term protection, यानी किसी होस्ट को प्रोवाइड करवाने, यानी छोटे समय के लिए कोई बैक्टीरिया वायरस यानी किसी एंटीजन से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने के लिए नॉन इम्यून होस्ट, यानी ऐसा होस्ट है जिसके अंदर यानी एचआईवी का इन्फेक्शन है तो इम्यून सिस्टम काम नहीं कर रहा उसका, उसके लिए काम में ले सकते हैं। या फिर कोई पेशेंट क्या है सीवियर डिजीज़ के साथ फेस कर रहा है या फिर सीवियर इन्फेक्शन है, यानी ह्यूमन बॉडी उसको कंट्रोल नहीं कर पा रही, तो अपन कौन सी इम्यूनिटी काम में लेंगे, passive immunity. Next, for suppression of active immunity which may be injurious, यानी ऐसी इम्यूनिटी को सप्रेस करने के लिए एक्टिव इम्यूनिटी को जो क्या है आपके लिए इंजीरियस है। जैसे आर एच इम्यूनोग्लोबुलिन हो गया, तो आपने पढ़ा होगा आर एच इनकम्पेटिबिलिटी डिजीज़ पढ़ी होगी प्रेगनेंसी के टाइम पे, फर्स्ट टाइम पे अगर आर एच पॉजिटिव बेबी हो, अगर सेकेंड सेकेंड टाइम प्रेगनेंसी में भी आर एच पॉजिटिव बेबी हो तो क्या है मदर के अंदर जो आर एच पॉजिटिव के लिए एंटीबॉडीज़ बन जाती हैं वो क्या है फिटस को किल कर देती है, तो उसको सप्रेस करने के लिए, दबाने के लिए। तो पैसिव इम्यूनाइजेशन का अपन इस्तेमाल किस चीज़ के लिए करते हैं, यानी किसी नॉन इम्यून होस्ट के अंदर शॉर्ट टर्म प्रोटेक्शन के लिए, किसी एजेंट के लिए, यानी किसी एंटीजन के लिए क्या है अपन इस्तेमाल कर सकते हैं पैसिव इम्यूनिटी का, या फिर किसी के अंदर सीरियस इन्फेक्शन उसके लिए काम में ले सकते हैं, एक्टिव इम्यूनिटी को सप्रेस करने के लिए काम में ले सकते हैं। नेक्स्ट देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इम्यूनिटी के अंदर कि एक्टिव और पैसिव इम्यूनिटी के अंदर डिफरेंस क्या होता है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है ये। एक्टिव इम्यूनिटी क्या है, produce actively by the immune system, यानी ऐसी इम्यूनिटी जिसको किसने प्रोड्यूस किया है, ह्यूमन बॉडी की यानी होस्ट के इम्यून सिस्टम ने प्रोड्यूस किया है, खुद ने बनाया है। और पैसिव इम्यूनिटी कैसी होती है, received passively by the host, यानी होस्ट ने कहाँ से लिए, पैसिवली यानी बाहर से लिए।
Host immune system does not participate, यानी होस्ट के इम्यून सिस्टम में, सिस्टम ने उसके अंदर कोई भी पार्टिसिपेटेशन नहीं किया। नेक्स्ट, इंड्यूस्ड बाय इन्फेक्शन और कॉन्टैक्ट विद इम्यूनोजन, यानी एक्टिव इम्यूनिटी के अंदर देखिए second point, induced by infection और कॉन्टैक्ट विद इम्यूनोजन, यानी कोई इन्फेक्शन हुआ या फिर कोई बैक्टीरिया, वायरस, एंटीजन आपकी बॉडी के अंदर आया, आने के बाद उसने इन्फेक्शन करना शुरू किया या इम्यूनोजन आपकी बॉडी के कॉन्टैक्ट में आया, तब क्या ये इंड्यूस होती है, फॉर्म होती बनती है। पैसिव इम्यूनिटी देखिए, produce by administration of readymade antibody, यानी इसको कैसे प्रोड्यूस करते हैं, यानी रेडीमेड एंटीबॉडीज इसके अंदर प्रोड्यूस करते हैं। इसमें क्या है कि ह्यूमन बॉडी खुद फॉर्म नहीं करती, ना कोई एंटीजन का रोल होता, उसको बाहर से प्रोड्यूस करते हैं। Next, long lasting, lasting and effective production, यानी ये लंबे समय तक चलती है एक्टिव इम्यूनिटी, और इसका जो प्रोटेक्शन है वो इफेक्टिव होता है, क्योंकि इसके अंदर क्या है, मेमोरी प्रेजेंट रहती है। जब वो बैक्टीरिया या एंटीजन दोबारा कोई इन्फेक्शन कॉज करता है तो उसको किल कर देती है। नेक्स्ट देखिए, short live and less effective, और जो पैसिव इम्यूनिटी है वो क्या शॉर्ट लिव यानी थोड़े समय के लिए ही काम करती है और लेस इफेक्टिव, इतनी ज़्यादा इफेक्टिव भी नहीं होती। Next, immunity is effective only, active immunity में देखिए immunity is effective only after a long period. Immunity क्या है, लंबे समय के बाद इफेक्टिव होती है, क्योंकि ह्यूमन बॉडी के अंदर इम्यून सिस्टम को एंटीबॉडीज़ बनाने में टाइम लगता है। Next, immunity is effective immediately, और पैसिव इम्यूनिटी बाहर से प्रिपेयर एंटीबॉडीज़, अगर आप जैसे ही इंड्यूस करवाओगे ह्यूमन बॉडी के अंदर वो अपना काम करना शुरू कर देगी। नेक्स्ट, इम्यूनोलॉजिकल मेमोरी प्रेजेंट, यानी एक्टिव इम्यूनिटी के अंदर इम्यूनोलॉजिकल मेमोरी प्रेजेंट रहती है, अगर वही एंटीजन वापस आता है इन्फेक्शन करने के लिए तो उसको किल कर देती है। नॉन इम्यूनोलॉजिकल मेमोरी प्रेजेंट, यानी पैसिव इम्यूनिटी के अंदर कोई भी नॉन इम्यूनोलॉजिकल यानी इम्यूनोलॉजिकल मेमोरी प्रेजेंट नहीं रहती है, वो एक ही बार इफेक्टिव इफेक्टनेस शो करती है, एक ही बार काम करती है। अगर एक डिफरेंस और लिखना चाहें तो एक्टिव इम्यूनिटी जो है नॉन इम्यून डिफेंस वाले पर्सन के अंदर प्रेजेंट नहीं होती, यानी जिसके अंदर एचआईवी का इन्फेक्शन हो या फिर अदर कोई इन्फेक्शन हो जिसके अंदर इम्यूनिटी लो हो गई है उसकी, तो उस पर्सन के अंदर काम नहीं करती। लेकिन पैसिव इम्यूनिटी क्या है, उसके अंदर क्या है, काम करती है, यानी एक्सेप्टेबल इम्यूनिटी है किसके अंदर, नॉन इम्यून होस्ट के अंदर। तो एक्टिव इम्यूनिटी तो क्या है कि जो ह्यूमन बॉडी खुद तैयार करती है, पैसिव यानी जिसको बाहर से लेते हैं अपन। एक्टिव इम्यूनिटी लॉन्ग लास्टिंग होती है, इफेक्टिवनेस प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाती है। जो पैसिव है वो क्या है, शॉर्ट टर्म के लिए और लेस इफेक्टिव होती है। एक्टिव इम्यूनिटी में बनने में, फॉर्म होने में थोड़ा लंबे समय लगता है, यानी टाइम लगता है, जबकि जो पैसिव इम्यूनिटी है उसको इंड्यूस करवाते हुए वो अपना फंक्शन करना शुरू कर देती है। उसमें मेमोरी प्रेजेंट होती है एक्टिव में और पैसिव में नहीं होती।
नेक्स्ट देखिए कंबाइंड इम्यूनाइजेशन। तो ये क्या है कि इम्यूनिटी के अंदर छोटे छोटे टॉपिक्स हैं जिनके ऊपर शॉर्ट क्वेश्चन बनते हैं। तो कंबाइंड इम्यूनाइजेशन क्या है? Combination of active and passive immunization is employ simultaneously simultaneous simultaneously का मतलब है साथ साथ, which is known as combined immunization. यानी कॉम्बिनेशन यानी दोनों एक्टिव और पैसिव इम्यूनिटी यानी उनका इम्यूनाइजेशन यानी होस्ट के होस्ट की एंटीबॉडीज और बाहर से जो इंड्यूस की गई इंजेक्शन के द्वारा वो एंटीबॉडीज अगर साथ में एम्प्लॉय की जाए किसी एंटीजन पे, साथ में वो काम कर रही है सिम्यूल्टेनियसली यानी साथ साथ, तो उसको अपन क्या बोलते हैं, which is known as combined immunization. यानी इसको क्या बोलते हैं अपन, कंबाइंड इम्यूनाइजेशन। नेक्स्ट क्या है, लोकल इम्यूनिटी। लोकल इम्यूनिटी क्या है? नेचुरल इन्फेक्शन और live viral vaccine administered orally और intra nasal provide local immunity at the site of entry such as gut mucosa and the nasal mucosa respectively. Local immunity का मतलब क्या होता है कि एक साथ किसी कम्युनिटी के अंदर अब क्या है अपन, यानी किसी गांव के अंदर या फिर किसी कम्युनिटी में, यानी जहाँ पे काफ़ी पर्सनस प्रेजेंट हो वहाँ पे इम्यूनाइजेशन करते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, एक तरीके से लोकल इम्यूनिटी बोलते हैं। यानी किसी के अंदर नेचुरल इन्फेक्शन हुआ है प्राकृतिक एक कम्युनिटी में या फिर कोई वायरल इन्फेक्शन हुआ है, तो उनके अंदर वायरल वैक्सीन जो एडमिनिस्ट्रेट करी जाती है किसके द्वारा, ओरली यानी माउथ के द्वारा या फिर इंट्रानेजल यानी आपकी नोज़ के द्वारा, तो वो क्या प्रोवाइड करवाती है, लोकल इम्यूनिटी प्रोवाइड करवाती है सभी पर्सनस के अंदर at the site of entry, यानी जहाँ से कोई वायरस एंटीजन पार्टिकल क्या है एंट्री लेता है ह्यूमन बॉडी के अंदर, जैसे गट म्यूकोसा हो गया, नेजल म्यूकोसा हो गया respectively. A special class of immunoglobulin IgG play an important role in local immunity. यानी लोकल इम्यूनिटी के अंदर जो इम्यूनोग्लोबुलिन आईजीजी एंटीबॉडी है वो क्या है, एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। जैसे लोकल इम्यूनिटी का एग्जांपल लो तो जैसे पोलियो वायरस की ड्रॉप्स हैं, वो एक कम्युनिटी के अंदर, एक विलेज के अंदर या फिर सिटी के अंदर क्या है सभी चाइल्ड्स को पिलाई जाती है उसी तरीके से, यानी उनको क्या है ओरल रूट से या फिर इंट्रानेजल रूट से क्या है इम्यूनाइजेशन प्रोवाइड करवा देते हैं उस चीज़ के खिलाफ, एंटीबॉडीज़ प्रोवाइड करवा देते हैं एंटीजन के लिए पहले से ही। तो वो क्या है लोकल इम्यूनिटी का एक एग्जाम्पल है। तो यानी कंबाइंड इम्यूनिटी तो जब नेचुरल और जब क्या एक्टिव और पैसिव दोनों इम्यूनिटी एक साथ काम करती किसी एंटीजन पे, उसको क्या बोलते हैं, कंबाइंड इम्यूनाइजेशन बोलते हैं। लोकल इम्यूनिटी का मतलब कोई नेचुरल इन्फेक्शन हुआ या फिर कोई वायरल इन्फेक्शन हुआ तो उसके लिए जो लाइव वायरल वैक्सीन एडमिनिस्ट्रेट की जाती है बाहर से प्रिपेयर है, यानी ओरली या फिर इंट्रानेजली लोकल इम्यूनिटी के अंदर, यानी उनके एंट्री साइट पे, तो उसको क्या बोलते हैं, लोकल इम्यूनिटी।
नेक्स्ट कौन सी इम्यूनिटी है? हर्ड इम्यूनिटी तो it refers to the overall resistance to in a community यानी हर्ड इम्यूनिटी का क्या है कि एक कम्युनिटी का, यानी जिस जगह पे काफ़ी काउंट्स के अंदर क्या है कि पॉपुलेशन रहती हो, उस जगह का जो रेजिस्टेंस है एंटीजन्स के खिलाफ, यानी उनका इम्यून सिस्टम का जो विरोध है, उनकी जो पावर है, उसको जो कंबाइंडली अपन कैलकुलेट करके देखते हैं वो क्या होती है? Herd immunity. When herd immunity is low, chance of epidemics increase on introduction of suitable pathogen. Herd immunity अगर लो होगी तो किसके चांस होंगे, यानी एपिडेमिक्स के चांस इंक्रीज हो जाएंगे। यानी एक तरीके से क्या है कि सभी पर्सन्स के अंदर इन्फेक्शन होने के चांस हो जाएंगे, यानी एक तरीके से महामारी फैल जाएगी, जैसे अभी कोरोना का टाइम चल रहा है तो उसको क्या है एपिडेमिक ही बोलते हैं अपन। तो वो क्या है चांस इंक्रीज कर देगी, यानी सूटेबल पैथोजेंस के लिए अगर सभी के अंदर क्या है वो इन्फेक्शन हो सकता है, उसको क्या बोलते हैं अपन हर्ड इम्यूनिटी, यानी सभी की एक साथ इम्यूनिटी का कैलकुलेशन इम्यून पावर का। नेक्स्ट देखिए एंटीजन। तो an antigen is a substance which we can introduce into a body evokes immune response to produce a specific antibody and which is which which it reacts in observable manner. यानी an antigen is a substance, यानी एंटीजन वह पदार्थ है, एंटीजन कोई भी हो सकता है, पैरासाइट भी हो सकता है, वायरस भी हो सकता है, बैक्टीरिया भी हो सकता है। यानी एंटीजन वह पदार्थ है which we can introduce into a body, यानी जब वो क्या है एक बॉडी के अंदर, एक होस्ट के अंदर इंट्रोड्यूस यानी अंदर चला जाता है, क्या है उसमें एंट्री ले लेता है, into a body evoke immune response, तो वो क्या है इम्यूनिटी को इवोक करता है, उठा देता है, यानी स्टिमुलेट करता है, उसको उत्प्रेरित करता है किस चीज़ के लिए, to produce a specific antibody, यानी एंटीबॉडीज़ को बनाने के लिए, with which it react in observable manner. और वो जो एंटीबॉडीज़ बनती है उनके साथ ये एंटीजन क्या है ऑब्जर्वेबल मैनर के अंदर, यानी स्पेसिफिक मैनर के अंदर रिएक्शन करता है। नेक्स्ट देखिए एंटीजन का तो पता चल गया, यानी ह्यूमन बॉडी के अंदर कोई एंट्री लेने वाला ऐसा फॉरेन पार्टिकल या एंटीजन जो आपके इम्यून सिस्टम को इवोक कर दे, एंटीबॉडीज बनाने के लिए स्टिमुलेट कर दे, उत्प्रेरित कर दे, वो सब्सटेंस क्या है एंटीजन है। नेक्स्ट देखिए टाइप्स ऑफ एंटीजन, यानी कंप्लीट एंटीजन सबसे पहले तो these are substance which can induce the antibody formation by themself, यानी these are substance यानी वे पदार्थ हैं वे which can induce the antibody formation by themself, यानी वो खुद देमसेल्फ यानी वो खुद क्या एंटीबॉडीज फॉर्मेशन को इंड्यूस कर सकते हैं, यानी इम्यून सिस्टम को इवोक कर सकते हैं, यानी उनको किसी सब्सटेंस के हेल्प की रिक्वायरमेंट नहीं रहती। And can react specifically with these antibody, और वो जो एंटीबॉडी कंप्लीट एंटीजन के लिए बनी है वो उसके साथ क्या है स्पेसिफिकली यानी ऑब्जर्वेबल मैनर के साथ अंदर क्या है रिएक्ट भी करते हैं, यानी उनके साथ रिएक्शन भी करते हैं।
तो एंटीजन क्या है कि an antigen is a substance which when introduce into a body evoke immune response to produce a specific antibody. यानी एंटीजन वह सब्सटेंस है जब वो ह्यूमन बॉडी के अंदर एंट्री लेता है तो वो अपने इम्यून सिस्टम को इवोक कर देता है, उठा देता है किस चीज़ के लिए, एंटीबॉडी फॉर्मेशन के लिए। और उस एंटीजन के खिलाफ जो एंटीबॉडी बनती है with which it react in observable manner, उस एंटीबॉडी के साथ ये क्या है, ऑब्जर्वेबल यानी अच्छे मैनर के अंदर क्या है कि उसके साथ रिएक्शन करता है। नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ एंटीजन, जिसके अंदर कंप्लीट एंटीजन, तो these are substance यानी ये वो पदार्थ हैं which can introduce antibody, यानी जो एंटीबॉडी बना सकते हैं, फॉर्मेशन बाय देमसेल्फ, यानी खुद क्या है ह्यूमन के इम्यून सिस्टम को इवोक कर देते हैं एंटीबॉडी फॉर्मेशन के लिए। And can react specifically with these antibody, यानी और खुद ही उस एंटीबॉडी के साथ स्पेसिफिक क्या है रिएक्शन करते हैं। नेक्स्ट देखिए हैप्टेंस, यानी सेकंड टाइप एंटीजन का, यह इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम के अंदर शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है हैप्टेंस क्या है। तो haptens are substance which are unable to induce antibody formation on its own, यानी ओन सेल्फ यानी themself, but can become immunogen-, immunogenic when covalently linked to protein called carrier protein. यानी हैप्टेंस आर सब्सटेंस, यानी हैप्टेंस वो पदार्थ हैं which are unable to induce, यानी जो क्या है अनेबल होते हैं किस चीज़ के लिए, टू इंड्यूस एंटीबॉडी फॉर्मेशन, यानी वो खुद क्या है आवन, यानी खुद क्या है एंटीबॉडी फॉर्मेशन के लिए अपनी इम्यून सिस्टम को इवोक नहीं कर सकते, इंड्यूस नहीं करते, उनमें इतनी कैपेबिलिटी नहीं होती कि वो क्या है हमारी इम्यून सिस्टम को रिवो-, इवोक कर दे किसके लिए, एंटीबॉडी फॉर्मेशन के लिए। बट can become immunogenic, वो क्या है जब इम-, इम्यूनोजेनिक हो जाते हैं यानी एंटीजन बन जाते हैं कब, when covalently linked to protein called carrier protein, यानी जब क्या है कि हैप्टेंस क्या है किसी प्रोटीन के साथ कॉन्टैक्ट में आ जाते हैं, बॉन्डिंग क्रिएट कर लेते हैं, जैसे कैरियर प्रोटीन होगी कोई भी, उसके साथ अगर वो रिएक्ट कर लेते हैं तो वो क्या है हमारी बॉडी को इवोक कर सकते हैं इम्यून सिस्टम को एंटीबॉडी फॉर्मेशन के लिए, यानी हैप्टेंस क्या है अनकम्प्लीट एंटीजन है। नेक्स्ट देखिए एपिटोप, एपिटोप क्या है एंटीजेनिक डिटरमाइन, यानी उसको डिटरमाइन कर सकते हैं एंटीजन को किसी भी इसके द्वारा। तो it is the smallest unit of antigenicity, यानी एंटीजेनिसिटी की क्या है ये सबसे छोटी यूनिट है। Antigen possess of a number of these determinant, और एंटीजन क्या है काफ़ी सारे नंबर्स के अंदर क्या है कि एक एपिटॉप्स रखता है, यानी ये डिटर्मिनेंट जो होते हैं उनको रखता है, यानी एक एंटीजन बहुत सारे एपिटॉप से मिलकर बना होता है। Next, each type of determinant induce a specific antibody formation, और एक एंटीजन के अंदर प्रत्येक टाइप का जो एपिटोप है वो यानी डिटर्मिनेंट है वो क्या एक स्पेसिफिक एंटीबॉडी फॉर्मेशन के लिए तैयार रहता है, इंड्यूस होता है, यानी एक एंटीजन के अंदर जितने एपिटोप होते हैं उतनी ही एंटीबॉडी फॉर्म होती हैं।
तो हेप्टेन्स तो क्या हो गया कि इनकम्प्लीट एंटीजन, यानी जिसके अंदर खुद के अंदर पावर नहीं होती इम्यून सिस्टम को इवोक करने की, लेकिन क्या है वो अगर किसके कॉन्टैक्ट में आ जाए, कैरियर प्रोटीन के कॉन्टैक्ट में आ जाए या उसके साथ बॉन्डिंग क्रिएट कर ले, तो वो क्या है एंटीबॉडीज़ को क्या है फॉर्म कर सकता है, बनवा सकता है। नेक्स्ट है एपिटोप। एपिटोप क्या है, एंटीजन एक डिटरमाइनाइन है, यानी क्या है एक एंटीजन की यूनिट है जिसको एंटीजन को पहचान सकते हैं जिसके द्वारा, यानी सबसे छोटी यूनिट है एंटीजेनिसिटी की। और एक एंटीजन के अंदर काफ़ी नंबर्स के अंदर क्या है ये डिटर्मिनेंट प्रेजेंट होता है, और प्रत्येक टाइप के डिटर्मिनेंट के लिए एक स्पेसिफिक एंटीबॉडी फॉर्म होती है, बनती है, फॉर्मेशन होता है ह्यूमन बॉडी के अंदर। यानी एक एंटीजन के अंदर जितने डिटर्मिनेंट होते हैं उतनी एंटीबॉडीज फॉर्म होती हैं। नेक्स्ट देखिए फैक्टर्स ऑफ एंटीजेनिसिटी। तो फैक्टर्स ऑफ एंटीजेनिसिटी यानी एंटीजेनिसिटी के फैक्टर क्या क्या है, तो सबसे पहले तो है फॉरेननेस। फॉरेननेस का मतलब क्या है, एंटीजन का करेक्टर क्या होता है, वो बाहरी होता है, यानी ह्यूमन बॉडी का नहीं होता। तो an antigen must be foreign to the individual to induce an immune response, यानी एक एंटीजन क्या है कि एक फॉरेन पार्टिकल होता है इंडिविजुअल के लिए, होस्ट के लिए, और जो क्या है बाहर से इंड्यूस होता है इम्यून रिस्पॉन्स को इवोक करने के लिए। नेक्स्ट साइज। तो लार्ज मॉलिक्यूल जो है एंटीजन का वो क्या है हाईली एंटीजन होता है, यानी जो बड़ा एंटीजन होगा वो क्या है हाईली एंटीजेनिक होगा। और स्मॉलर मॉलिक्यूल यानी छोटा एंटीजन जो होगा आइदर नॉन एंटीजेनिक हो सकता है, वो नॉन एंटीजेनिक हो यानी कोई डिजीज़ कोज नहीं करे, और वीकली एंटीजेनिक हो सकता है कोई छोटी मोटी डिजीज़ कोज कर दे। केमिकल नेचर कैसा होता है फैक्टर्स एंटीजेनिसिटी का यानी एंटीजन्स का, तो प्रोटीन्स आर इफेक्टिव एंटीजन, यानी प्रोटीन्स यानी जो एंटीजन प्रोटीन से मिलकर बने होंगे वो कैसे होंगे, इफेक्टिव एंटीजन होंगे, वो क्या है डिजीज़ कोज करेंगे अच्छे वाली। तो फैक्टर के अंदर तीन फैक्टर हैं। सबसे पहले तो फॉरेननेस। फॉरेननेस का मतलब है कि एक एंटीजेनिसिटी के लिए एक एंटीजन क्या है ह्यूमन बॉडी के लिए एक फॉरेन पार्टिकल होता है, बाहरी पार्टिकल होता है इंडिविजुअल्स के लिए, इंडिविजुअल के लिए, जो क्या है इम्यून रिस्पॉन्स को इवोक कर देता है। साइज देखें तो अगर लार्जर मॉलिक्यूल है एंटीजन का, यानी बड़ा मॉलिक्यूल है, कोई बड़ा एंटीजन है, तो वो क्या होगा हाईली एंटीजेनिक, यानी वो कोई सीवियर इन्फेक्शन कोज करेगा। स्मॉल मॉलिक्यूल यानी आइदर नॉन एंटीजेनिक हो सकता है, वो कोई डिजीज़ कोज नहीं करे, और वीकली एंटीजेनिक हो सकता है, कोई छोटी डिजीज़ कोज कर दे या फिर कोई इन्फेक्शन कोज कर दे। नेक्स्ट देखिए केमिकल नेचर। तो केमिकल नेचर के अंदर अगर देखें अपन, प्रोटीन्स आर इफेक्टिव एंटीजन, यानी प्रोटीन्स क्या है एक इफेक्टिव एंटीजन होते हैं।
नेक्स्ट देखिए स्पीसीज स्पेसिफिसिटी, यानी एंटीजन्स की जो अंदर क्वालिटी क्या होती है एंटीजेनिसिटी की, स्पीसीज स्पेसिफिसिटी, यानी वो एक स्पीसीज के लिए स्पेसिफिक एंटीजन होता है, यानी किसी ह्यूमंस के लिए एक स्पेसिफिक एंटीजन होगा कोज करने के लिए, या फिर अदर कोई स्पीसीज होगी उनके लिए अलग एंटीजन होगा डिजीज़ कोज करने के लिए। आइसोस्पेसिफिसिटी यानी किसी चीज़ में डिजीज़ कौन कर, जैसे लीवर में इन्फेक्शन करेगा तो लीवर के लिए स्पेसिफिक होगा, यानी ऑर्गन स्पेसिफिसिटी किसी ऑर्गन के लिए स्पेसिफ-, स्पेसिफिक होता है एंटीजन हो सकता है, यानी किसी, किसी भी क्या है स्पीसीज के अंदर वो एक ही ऑर्गन के अंदर डिजीज़ कोज करे। नेक्स्ट देखिए हिटेरोफिल स्पेसिफिसिटी, तो ये इंपॉर्टेंट है। The same और closely related antigen present in different tissue, यानी एक दूसरे से जुड़े हुए या फिर क्या है एक दूसरे से रिलेटेड, यानी एक दूसरे के सिमिलर एंटीजन अलग अलग टिश्यूज़ के अंदर प्रेजेंट हो सकते हैं। मोर देन वन स्पीसीज, यानी एक स्पीसीज से ज़्यादा, यानी वो ह्यूमंस के अंदर प्रेजेंट हो, ह्यूमन के अंदर लीवर में प्रेजेंट है तो डॉग्स के अंदर वो क्या है लंग्स के अंदर प्रेजेंट हो सकते हैं। नॉन एज हिटेरोफिल एंटीजन, और उन एंटीजन्स को अपन क्या बोलते हैं, हिटेरोफिल एंटीजन बोलते हैं। तो सबसे पहले तो स्पीसीज स्पेसिफिक होते हैं एंटीजन, आइसो स्पेसिफिक होते हैं और एक ऑर्गन के लिए स्पेसिफिक होते हैं। फिर आता है हेटेरोफिल एंटीजन, तो यानी एक दूसरे से जुड़े हुए एंटीजन एक प्रजाति में डिजीज कॉज कर सकते हैं या एक प्रजाति में अलग-अलग ऑर्गन्स के अंदर, टिश्यूज के अंदर डिजीज कॉज कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए एंटीबॉडीज, तो antibodies are substance which are formed in the serum और tissue fluid and response to an antigen and react with it specifically and in some observable manner. यानी एंटीबॉडीज आर सब्सटेंस, यानी एंटीबॉडीज वह सब्सटेंस है, पदार्थ है, which are formed in the serum, यानी जो कि इसके अंदर फॉर्म होते हैं सीरम के अंदर, यानी ह्यूमन बॉडी के अंदर जो ब्लड होता है, ब्लड के अंदर 55% क्या होता है प्लाज्मा, और प्लाज्मा में क्या प्रेजेंट रहता है सीरम। तो एंटीबॉडीज किस में बनती है, सीरम के अंदर फॉर्म होती है और टिश्यू फ्लूइड के अंदर। And response to an antigen, और वो बनती किसके लिए, यानी एक एंटीजन को रिस्पॉन्स देने के लिए, उसका रिप्लाई देने के लिए। And react with that specifically, और जो एंटीजन उसको फॉर्म करता है, बनाता है, वो उसके साथ अच्छे तरीके से स्पेसिफिकली, यानी स्पेसिफिक एंटीजन के लिए वो उसी एंटीजन के साथ क्या है रिएक्ट करती है। And in some observable manner, और एक तरीके से, यानी ऑब्जर्वेबल मैनर यानी अच्छे तरीके से, यानी ऐसे तरीके से जिसको ऑब्जर्व किया जा सकता है, देखा जा सकता है। नेक्स्ट प्रॉपर्टीज ऑफ एंटीबॉडीज, यानी क्या क्या प्रॉपर्टीज होती हैं। तो chemical nature of antibodies is globulin and they are named as immunoglobulin. यानी केमिकल नेचर कैसा होता है एंटीबॉडीज़ का, तो वो ग्लोबुलिन प्रोटीन की बनी होती है and they are named as immunoglobulin, और इसीलिए उनको क्या बोलते हैं अपन, इम्यूनोग्लोबुलिन्स बोलते हैं। इम्यूनो का मतलब है वो एंटीबॉडी, यानी क्या है कोई इम्यून रिस्पॉन्स शो कर रही है, यानी क्या है कि प्रतिरक्षा में उसका कोई रोल है, और ग्लोबुलिन यानी वो प्रोटीन से बनी है। Next, immunoglobulins are synthesize by plasma cell. और ये जो इम्यूनोग्लोबुलिन्स होती है यानी एंटीबॉडीज होती हैं वो किसके द्वारा बनाई जाती है? प्लाज्मा सेल के द्वारा बनाई जाती है, और बनती किसमें? सीरम के अंदर। तो एंटीबॉडीज़ क्या है कि एंटीबॉडीज़ वह सब्सटेंस है जो किसी एंटीजन का रिप्लाई देने के लिए सीरम के अंदर बनती है, और वो स्पेसिफिक एंटीजन के साथ, यानी जिस एंटीजन के लिए वो बनी है इम्यून सिस्टम में, उसी एंटीजन के साथ वो ऑब्जर्वेबल मैनर के अंदर रिएक्ट करती हैं। प्रॉपर्टीज़ देखें तो एंटीजन, एंटीबॉडीज़ कैसी होती है? प्रोटीन होती है नेचर के अंदर, ग्लोबुलिन प्रोटीन होती है, और इसीलिए उनको क्या है, इम्यूनोग्लोबुलिन्स बोलते हैं अपन। और इम्यूनोग्लोबुलिन्स है जो किसके द्वारा सिंथेसाइज की जाती है? प्लाज्मा सेल के द्वारा। आपका जो नेक्स्ट लेक्चर है वो किसके ऊपर रहेगा? Next lecture on structure of antibody, यानी एंटीबॉडीज़ की स्ट्रक्चर कैसी होती है, उनकी संरचना कैसी होती है, अलग-अलग एंटीबॉडीज़ की किन चीज़ों से मिलकर वो बनी होती है, कितने उसमें पार्ट होते हैं, एंड टाइप्स ऑफ एंटीबॉडी, और कितने प्रकार की एंटीबॉडीज़ क्या है ह्यूमन के अंदर प्रेजेंट होती है, जैसे I G G, I G M, I G A, I G D, I G. तो इस टाइप से उनको अलग-अलग डिस्क्राइब करेंगे कौन सी एंटीबॉडी क्या काम करती है ह्यूमन बॉडी के अंदर और कैसी उसकी स्ट्रक्चर होती है, किस चीज़ के लिए वो स्पेसिफिक है, यानी किस कैसे एंटीजन के लिए वो, कैसे एंटीजन के साथ वो रिएक्ट करती है। Thanks to all.